दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आज अपने बात करने वाले हैं HP Adhesive की, क्योंकि ये स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आया। इसका जो प्राइस एक्शन है वो काफ़ी अच्छा है। अभी आप देखेंगे तो ये जो मैंने लेवल बनाया है 95.45, ये इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये कितने टाइम से 26 मार्च को इसकी जो क्लोजिंग है वो हुई थी 95.45 पर, और आज भी स्टॉक क्या है उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। वीकली क्लोजिंग जो है उसकी इसके नीचे नहीं हो रही। लेकिन एक और चीज़ है जो चार्ट के अंदर आप लोगों को देखनी है, वो है इसका जो वीकली चार्ट है उसके अंदर एक रेंज बनी हुई है। ये देखिए करीब इस लेवल के आसपास इसने एक रेंज बनाई हुई थी, इस रेंज को इसने ब्रेक कर दिया है। तो आप इसको इस तरह से देख सकते हैं कि इसने ये वाला जो प्राइस एक्शन है इसको फॉलो किया है। यहाँ पर काफ़ी टाइम इसने स्पेंड कर दिया, बिता दिया। अब ये क्या है, इसको ब्रेकआउट कर रहा है, लेकिन क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट यदि वीक होगा तो ये भी आपको डाउन में मिलेगा। तो आप चाहें तो इसको बाई ऑन डिप भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से आपको यदि ये डाउन में मिलता है तो काफ़ी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी आपको इस चार्ट को पर्सनली स्टडी करना है, स्टॉक के फंडामेंटल को देखना है। फंडामेंटल वाइज यदि आप देखेंगे तो इसमें कोई भी कमी नहीं है। आपको थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर देता हूँ। यहाँ आपको स्क्रीनर पर जाना है। स्क्रीनर पर आप देखेंगे तो यहाँ आप H PAL H P A L H P adhesive जो है इसको आप ओपन करेंगे तो यहाँ आपको फंडामेंटल, ये देखिए पहले तो अपने पीयर ग्रुप में देखेंगे। पीयर ग्रुप में आपको 102 के लेवल पर और price PE price to earning ये है 46। इसका सेक्टर का जो लीडर है पीडीलाइट उसका 89 का, तो मतलब इसके लगभग 50% आप कह सकते हैं। और यदि आप डेट की बात करेंगे तो डेट देखिए बहुत ही नेग्लिजिबल थ्री तीन करोड़ का है, जो कि 0.02 डेट टू इक्विटी, यदि आप इसकी इक्विटी को देखेंगे उसके कंपैरिजन में काफ़ी कम है। आर ओ सी आर ओ ई भी काफ़ी अच्छी है, प्रमोटर होल्डिंग भी अच्छी है। यदि आप क्वार्टरली रिजल्ट, अभी तो जून क्वार्टर का रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन ईयरली यदि आप देखेंगे तो यहाँ आप देखिए इसके अंदर ग्रोथ देखिए, नेट प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ आप देखेंगे तो टेन सिक्स सिक्स से इलेवन, इलेवन से टू वन, तो ग्यारह से इक्कीस, छः ग्यारह इक्कीस, काफ़ी अच्छा इसके अंदर इम्प्रूवमेंट हो रहा है। चलिए अब यदि अपने इसके अंदर इसको एक बार रिमूव कर देते हैं, इसके अंदर और यदि आप देखना चाहें तो डिटेल में देख सकते हैं, लेकिन प्राइस एक्शन वाइज भी मैंने आप लोगों को बता दिया कि ये क्या है, एक रेंज बना रहा है और इस रेंज का ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। अब एक और यदि अपने फिबोनाची यहाँ से देखिए, ये इसका ऑल टाइम लो है। देखिए जब से ये लिस्ट हुआ है, यहाँ कहीं लिस्ट हुआ था और उसके बाद लो आने के बजाय ये नया हाई बना रहा है और अभी यहाँ से मैं इसको ड्रैग करके यहाँ पर रखूँगा। 131 का इसका हाई है, तो यहाँ देखिए ये जो है 0.5 96.4, ये देखिए 96 रुपीज़ का जो 50% का लेवल है उसके नीचे ये नहीं जा रहा, मतलब ये वीक नहीं है। ऐसा एक और स्टॉक मैंने आप लोगों को बताया था, टाटा ये टेक्नोलॉजी, सॉरी टाटा टेक्नोलॉजी नहीं, टीसीएस के बारे में आप लोगों को बताया था। उसका भी चार्ट कुछ इसी तरह से अपन ने स्टडी किया था। उसका मैं आपको डिटेल वीडियो यहाँ पर ये सॉरी लिंक जो है वीडियो का वो प्रोवाइड कर दूंगा। उसके अंदर जो प्राइस एक्शन हुआ, ब्रेकआउट हुआ, काफ़ी अच्छा आपको इसके अंदर ये उसके अंदर मूवमेंट भी देखने को मिला। तो इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और चाहे तो कुछ क्वांटिटी आप बाय कर सकते हैं। मेरी तरफ से कोई बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप कंसल्ट करेंगे उसके बाद ही कोई बाइंग या सेलिंग का डिसीजन लेंगे। तो उम्मीद करता हूं आज का ये जो एजुकेशनल वीडियो है वो आप लोगों को पसंद आया होगा। और यदि किसी स्टॉक रिलेटेड डाउट हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, अपने मिलकर उसके चार्ट को स्टडी करेंगे। तो यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के और एजुकेशनल वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।